अतिहाबाद में कॉंग्रेस जो है इवियम के बाहर निगरानी कर रही है कॉंग्रेस का तमाम कारिकरता वहाँ पर जुटे हुए है चौकेदाया ठीक से चौकेदारी नहीं करते ये कॉंग्रेस का कहना है और EVM सेंटर के बाहर पैरवी की जा रही है कॉंग्रस की ओर से आपको बता दें कि ये EVM सेंटर भोंडिया, खेडा, महिला, कॉलेज में बनाये क्या है कॉंग्रस के कारेकरताओं का ये आरोप है कि EVM सेंटर के चौकेदाया ठीच से चौकेदारी नहीं कर रहे है इसलिए कॉंग्रस के कारेकरता यहाँ पर तंबू गार कर निगरानी कर रहे है साथे उन्होंने ये भी कहाओ कि उन्हें बीजेपी पर शक है कि कहीं बीजेपी के कारेकरता EVM में कोई गड़बड़ी ना कर दे जिसके लिए CCTV भी लगा दिये गए हैं लेकिन बावजूद इसके विश्वास नहीं है कॉंग्रस के कारेकरताओं को और यही वज़ए है कि कॉंग्रस के कारेकरता खुद EVM सेंटर के बाहर मौजूद है और रखवाली की जा रही है एक तरीके से निगरानी की जा रही है उनका कहना है चौकिदार चीक तरीके से चौकिदारी नहीं कर रहा CCTV के मदल से जो है निगरानी की जा रही है और कॉंग्रस के अगर बात की जाए CCTV कैमरा भी लगा हुआ है लेकिन बाल जो दिसके दर जो है कॉंग्रिस की का आप देख सकते हैं तस्वीरों में आपको बता दें CCTV की मदद से जो है निगरानी की जा रही है कॉंग्रिस को EVM में गड़बड़ी का दर सताने लगा है और आपको यी भी बता दे कि कॉंग्रिस जो है EVM के बाहर निगरानी कर रही है चौकिदार ठीक तरीके से चौकिदारी नहीं कर रहा ये कहना है कॉंग्रिस के कारिकरताओं का और कॉंग्रिस के कारिकरता खुद EVM सेंटर के बाहर पहुंच गए है और लगातार निगरानी कर रहे है जाहिर से बात है कॉंग्रसियों को जो है डर सताने लगा है। एवीयम में कोई गडबरी ना हो जाए। अलकि इससे पहले भी स्वाल उठाय जा चुके हैं कॉंग्रस की और से इवीयम को लेकर लेकिन अब जो है उन्हें BGP से डर लग रहा है कि कहिं BGP किसी तरह की कोई गड़बडी ओधिम में ना करते तो कॉंग्रिस कोrange को EEM में गड़बडी का डर अब सताने लगा है यह बड़ी खबर आपको पते हथ से हबता रहे कॉंग्रिश जो है इव्यम् के भार निगरानी कर रही है और चाहस आपको यो पना दे चौकिदार ठीक तरीके नहीं करते यह से आ कउंग्रिश का कहना है सिस टीवी की मदद से निगरानी की जा रही है लेकिन वासुन इसके डर जो है को आबे कर दो तो लगतार की बड़ी और एहम खबर आपको बता रहे हैं पत्याबाद से जहां पर चौकेदार ठीक तरीके से चौकेदारी नहीं कर रहा यह कॉंग्रिस का तमाम कारेकरताओं का कहना है आपको बता दें कि लोकसभाद चुनाव को लेकर यह हल्चल देखने को मिल रही है और अगर हडियाना की बात की जाए तो जब से मद्दान संपन हुआ है उसके बाद से कॉंग्रिस को यह डर सता रहा है और इसे के साथ संपाद किया सलाकार कमलकांट गौरी जी अमार साथ पोलाइन पजूर गए हैं कमलकांट जी अगर इस पूरे मामले को देखा जाए जिस त मतलब यह है कि कोई गड़वडी ना हो किसी भी पार्टी की तरफ से और वो ठीक रहे लेकिन इसमें कोई गाई भी नहीं है अगर उनकी इससे संतुष्टी होती है कि हम खड़े रहें वैसे तो CCTV कैमने लगे हुए है और ऐसा कोई आरोप अभी सपश्ट रूफ से कभी आया वहां एक तंबू गाड़ा था जिर उस तंबू के अंदर वो देख ते अपना थे ते ते कोई आ रहा है या नहीं आ रहा है तो इसमें कोई बुराई नहीं है अगर क्यों को इससे संतुष्टी होती है क्योंकि अशोग तबर गी ने बया था चुनाव के बाद की अगर तो जाहिर सी बात है कि कार्यकरताओं को सिसी टीवी पर भी विश्वास नहीं है उन्हें लगता है कि बीजेपी सत्ताधारी पार्टी है तो कहीं न कहीं गड़बड़ी उनकी और से कर दी जाएगी साफ तोर पर इसे बीजेपी पर निशाना समझा जाए या सफ एक संतुष् लिए यह बात सही है देखिए जिस दिन इवी एम में कड़बड होने के पुखता सबूत मिल जाएंगे उस दिन यह बात और यह सवाल सारे जाएज हो जाएंगे जी और हम अपने लोकतंत्र की निश्पक्षता जो की पूरी दुनिया में मानी जाती है और कभी कोई बड़ है वो यही कहता है कि हम एवी एम को और दुरुस्त करेंगे यह नहीं कहता है कि हम एवी एम को हटा देंगे तो एवी एम जो है वो सबसे दुरुस्त वेवस्ता है अब तक की जब बैलेट पेपर होते थे तो गरीबों को महिलाओं को जो वंचीत वर्क होता है जो दलीत वर इसको डिशेट करना पड़ता है, वो रिसेट करना जो तबंग है उनको आता नहीं है, या उसमें इतना समय लग जाता है कि उस पर फर्जी वोटिंग नहीं हो सकती है, तो उसी को दृूस्त किया जा सकता है, तो इवियम पर कॉंग्रेस का ये चुनावी नारा इसको माना जा आज तक किसी ने कोई पुखता सबूत इस बात का नहीं दिया है कि EVM से चुनाव का परिणाम बदला गया कि पिछले दिनों में जितने भी चुनाव हुए हैं उनमें कॉंग्रेस भी जीती है और BJP भी जीती है अब ये कहना कि कॉंग्रेस को तीन के तीन राजियों में चिता दिया गया एस्टेबलिश करने के लिए ये सब चुनावी नारे हैं और जनता को इसमें नहीं पढ़ना चाहिए क्योंकि जनता के लिए ये एंगरेस जीती है और वैलड़ पेपर का सिस्टम विल्कुल सही नहीं है तेलेट लड़ अनुह जुटक्र में जितना कमजूर वर्ग होता है जब से EVM आई है तब से आप देखिए कि परसंटेज ओफ वोट भी बढ़ने लगा है पहले कभी 55 से उपर नहीं जाता था अब 70 कहीं 80 कहीं उससे भी ज्यादा इस तरह से वोटिंग हो रही है इसलिए कि लोगों के मन में खौफ नहीं है कि हम जाएंगे और वहां कोई गुं से सवाल उठाए जाते हैं बिल्कुल सही का आपने बहुत बहुत शुक्री आपका कमलकान गौरी जीमार साथ जुड़ेते हैं सलाकार संपादक और EVM को लेकर सवाल तो कॉंग्रेस उठाती है लेकिन ये सवाल कितने जायज है इन्हें लेकर खुद एक सवाल अभी तक बर करार है और कॉंग्रेस के बन में ये दर है कि कहीं गडबरी जो है EVM में ना की जाए इसके लिए TVM सेंटर के बाहर कॉंग्रेस के कारेकरता पहुंचे है निगरानी करने के लिए झाल हुआ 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 छुआ घुआ